Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है their true feelings towards you. तो वो किस तरीके से आपके लिए फील करते हैं या किस तरीके के उनके थॉट्स हैं। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेंगी और कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेंगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहले ही जो कार्ड्स हैं वो स्टार का कार्ड आया और टू ऑफ कप्स आया है। Deeply, intensely, madly in love with you. तो ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा आपको love करते हैं और उनके मन में इसी तरीके के feelings हैं। और एक हाई पेडेस्टल पे भी आपको देखते हैं, आपकी यूनिक पर्सनालिटी को बहुत ज़्यादा चेरिश करते हैं और एडमायर भी करते हैं। कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है द डेविल, कैप्रिकॉन की एनर्जी आई है। नेक्स्ट आ रहा है द जजमेंट, स्कॉर्पियो एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे द वर्ल्ड। वो आपके साथ एक पूरी एक हैप्पी मैरिड लाइफ को देखना पसंद करते हैं। हालांकि थोड़े से ऑब्सेस्ड हैं आपके बारे में, थोड़े पॉजेसिव ज़्यादा होंगे, आ, हर चीज़ को कंट्रोल करने की इच्छा तो नहीं है, लेकिन थोड़े से कोडिपेंडेंट है। तो अगर आप उन्हें नहीं दिखते हो तो वो बहुत ज़्यादा खुशी महसूस नहीं करते हैं। तो थोड़े से कोडिपेंडेंट है अपने इमोशंस को लेकर आपके ऊपर। हालांकि इसमें कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ नहीं है, लेकिन आपको वो देखकर जो है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते होंगे। नेक्स्ट आर नाइट ऑफ सॉर्ड्स आया, जजमेंट आया, वर्ल्ड का कार्ड आया। नाइट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो हाईली इम्पल्सिव एनर्जी भी कह सकते हैं और आप बहुत तेज़ी से जो है ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपको अपना बनाना चाहते हैं, कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। उनके डीपर जो इमोशंस हैं वो जो है उनको एक्शन करने पे मजबूर कर देता होगा या कर देती होगी। नेक्स्ट आया जजमेंट का कार्ड आया। यहाँ पे जजमेंट जो है स्कॉर्पियो एनर्जी में है और ये एक डिवाइन की तरीके से उनको ऐसा लगता है कि आप उनके लिए ब्लेसिंग हो। ये पर्सन इसी तरीके से सोचते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि आपने उन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है या आप ही जो है वो उन्हें बहुत अच्छी तरीके से समझ पाते हो। उनके जो अंदर की इनर कॉन्शियस है उसको भी बहुत अच्छी तरीके से समझ पाते हो या पढ़ लेते हो। आपको कुछ ज़्यादा एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि वो कुछ छुपाना चाह रहे हो और आप वो छुपा पाएंगे, तो ऐसा नहीं हो पाता है। वो जो है आपके सामने खुली किताब की तरीके से है, चाहे वो बोले चाहे वो ना बोले। नेक्स्ट आ रहा है वर्ल्ड का कार्ड आया।
वर्ल्ड जो है हालाँकि एंडिंग को भी दिखाता है, लेकिन यहाँ पे एंडिंग वाली कोई सिचुएशन नहीं है। ये पर्सन आपसे जो है या तो इंटरनेट के थ्रू मिले हैं, इंटरनेट की वजह से मिले होंगे, या इंटरनेट पे आप लोग बहुत ज़्यादा बातचीत करते हो, मैसेजेस या चैट वगैरह एक्सेट्रा, या फिर ये भी हो सकता है कि आप ट्रैवलिंग जो है करते हुए मिले हो। आ, कोई भी ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, बस हो सकती है, मेट्रो हो सकती है, अपनी जो है का गाड़ी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो उस वजह से भी जो है कहीं ना कहीं ट्रैवल पर्पस जो है वो बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है आप दोनों के बीच में। एयरपोर्ट पे ही जो है आप लोगों की मुलाकात हो गई हो और बड़े ही अनएक्सपेक्टेड तरीके से आप लोगों की मुलाकात हुई होगी। तो कोई भी सिचुएशन आपसे रेजोनेट कर सकती है, लेकिन ये पर्सन जो है आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए कार्ड क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आया है। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं। स्टेबिलिटी सिक्योरिटी देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, कैंसर एनर्जी आई है। नेक्स्ट है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, आपके साथ जो है माइग्रेट करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ace of wands, physical situation भी है। नेक्स्ट आ रहा है द सन और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सेवन ऑफ कप्स। तो यहाँ पर जो है ये पर्सन कंफ्यूज नहीं है, लेकिन एक अपॉर्चुनिटी के तरीके से आपको ज़रूर देखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है, आप किस इंसान को चूज करते हो या नहीं करते हो, लेकिन वो आपके साथ एक स्टेबल सिक्योर रिलेशनशिप में आना चाहते हैं। एक फैमिली वाली सिचुएशन मुझे यहाँ पे ज़्यादा लग रही है। ये भी हो सकता है कि उनके मन में इस तरीके के थॉट्स हैं, हालाँकि एस ऑफ वॉन्ड्स भी आया है कि ये पर्सन आपको एक सेक्सी इंसान की तरीके से देखते ही हैं, लेकिन एक चाइल्ड लाइक क्वालिटी भी आप में देखते हैं और एक चाइल्ड भी आपसे चाहते हैं। तो यहाँ पे जजमेंट में भी जो है चाइल्ड की रिप्रेजेंटेशन हुई है और एस ऑफ वॉन्ड्स भी आया, डेविल भी आया। तो वो उसी तरीके से आपके बारे में सोचते हैं। आपके साथ जो है वो आगे माइग्रेट करना चाहते हैं या फिर जो भी उनके प्लान्स हो फ्यूचर के, उसमें जो है एक दूसरे का साथ निभाते हुए देखना चाहते हैं। तो ऐसी एनर्जी है। यहाँ पे सन आया है तो कॉन्फिडेंट आपको देखते हैं, आपके साथ कॉन्फिडेंस भी रखते हैं कि एक चाइल्ड लाइक क्वालिटी या आ, कह सकते हैं कि एक जो अच्छी लाइफ होती है, एक मैरिड लाइफ, जो एक पीसफुल सिक्योर लाइफ होती है, वो भी वो क्रिएट करना चाहते हैं और एक प्लेफुल एनर्जी में भी आपके साथ एक रिलेशनशिप में आना चाहते हैं। लेकिन उन्हें पता है कि आपके पास जो है चूज करने की पावर ज़्यादा है एज कंपेयर टू उनके। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स की वो क्या कहना चाहते हैं। नाइट ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है eight of wands, ace of pentacles, four of swords, wheel of fortune और लास्ट में आ रहा है द टेम्परेंस, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट में आ रहा है सिक्स ऑफ पेंटिकल। ये पर्सन आपको love ऑफर देना चाहते हैं, आपको प्रपोज देंगे, प्रपोज करेंगे या कोई गिफ्ट दें, सरप्राइज दें, कुछ इस तरीके की सिचुएशन है जिससे वो अपने love को आपके सामने एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आपसे बातचीत करना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा वो आपके साथ अपनी लाइफ क्रिएट करने के इच्छुक हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ पेंटिकल्स है, फोर ऑफ सॉर्ड्स है, व्हील ऑफ फॉर्चून है, टेम्परेंस है, सेजिटेरियस एनर्जी भी है यहाँ पर और वर्गो और केप्रिकॉन की एनर्जी मैंने बता दी थी, आई थिंक टॉरस एनर्जी भी है। तो यहाँ पर जो है ऐसा नहीं है कि आ, कुछ ऑब्स्टिकल आते हैं तो उसकी वजह से वो हट जाए, नहीं। लेकिन यहाँ पर ये भी है कि वो अगर आपको समय चाहिए, क्योंकि डिसीजन आपका भी है, ऐसा नहीं है कि उनके मन में इतनी डीपर feelings है तो वो आपको समय ना दे, आपको भी जो है वो कुछ समय देना चाहते हैं। अगर आप चाहोगे कि क्या डिसीजन लेना चाहिए, क्या डिसीजन नहीं लेना चाहिए, उस तरीके से आप एक दूसरे के बारे में सोचते हो और आपको वो पूरी तरीके से एक्सेप्ट करना चाहते हैं। इमोशनली बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपके ऊपर करना चाहते हैं या कर चुके हैं काफ़ी हद तक, क्योंकि वो आपके बारे में ही काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून और टेम्परेंस है, बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, थोड़ी पेशेंस है उनके पास अभी भी कि वो जो है अभी भी धैर्य रख रहे हैं कि कोई बात नहीं, मैंने प्रपोज किया है तो मैं जो हूँ आंसर चाहता हूँ या चाहती हूँ, और उस तरीके से जो है आपके साथ एक बैलेंस में आना चाहते हैं। लास्ट में आया सिक्स ऑफ पेंटिकल्स आया है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स जो है देने का नाम है, गिविंग नेचर है इस इंसान का, तो वो जो है आपको इसी तरीके से देखते हैं और आपकी तरफ एक मेस्मराइजेशन वाली सिचुएशन है। तो ये पर्सन जिसके लिए भी आप देख रहे हो या सोच रहे हो कि वो आपसे प्यार करता है या नहीं करता है, तो पूरा पूरा यहाँ पे येस है और डीपली वो जो है आपके लिए फील करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कुछ love कार्ड्स और उसके बाद कुछ मैसेजेस भी देखेंगे। तो यहाँ पे आ रहा है, ये आया है, ये आया है और एक और ले लेते हैं। हम्म, तो यहाँ पे तीनों में ही फेमिनिन आई है। काफी ज्यादा फेमिनिन को जो है अपना डिसीजन लेने की जरूरत है, किसी आ, मतलब आंसर तक पहुँचने की जरूरत है। तो देखते हैं कार्ड्स क्या कह रहे हैं। लुक इनसाइड योरसेल्फ, अपने अंदर झांक कर देखो तुम्हें क्या चाहिए, किस तरीके का आंसर चाहिए और क्या करना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है only time will tell, and next आ रहा है deep in your heart you already know the answer, do what it feels right. उन्होंने आपको प्रपोज किया है या अभी तक नहीं किया है तो कर देंगे, कुछ समय लग सकता है लेकिन कर देंगे। अपनी जो feelings है या कन्फेशन है वो ज़रूर कर देंगे। आपको आंसर भी अंदर से पता है तो उस चीज़ को रोकना नहीं है, उसको फ्लो होने देना है। और अगर आपको थोड़ा टाइम चाहिए तो आप सीधे-सीधे जाके ये कह दो कि मुझे जो है कुछ समय चाहिए सोचने के लिए, एक कंक्लूजन तक पहुँचने के लिए, और उसके बाद जो है मैं आपके साथ इस तरीके से सोच सकती हूँ या सोच सकता हूँ। मुझे फेमिनिन की एनर्जी ज़्यादा लग रही है कि वो सोचने का टाइम मांगेगी या मांगेंगे, हालाँकि फेमिनिन के लिए ज़्यादा है तो आप अपना टाइम मांग लीजिए। तो चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ love कार्ड्स। मैसेजेस है कॉलिंग योर सोलमेट, तो वो जो है आपको अपना सोलमेट बनाना चाहते हैं और उसी तरीके से फील करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है true love never dies, it only gets stronger. Next आ रहा है आपके लिए Love endures, love does not give up और lose faith, love is hopeful. Next है कैन वी मीट, तो वो आपको date पर लेकर जाना चाहते हैं, इस तरीके की चीज़ें सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है चिल्ड्रन, तो चिल्ड्रन जो है उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है, तो उनके मन में इस तरीके की सिचुएशन भी आती है। उन्होंने तो नाम भी सोच लिए होंगे, कुछ लोग <laughs> बहुत ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड होते हैं तो वो सोच लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है have faith, when you stop outside your comfort zone for your higher purpose, universe supports you in every way. Next आ रहा है आपके लिए I know it's love. Next आ रहा है my feelings are getting better and deeper. और नेक्स्ट आ रहा है प्रिपेयरिंग टू टेक एक्शंस, वो एक्शंस लेना चाहते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है your sexy body has made me drooling, तो उनके मन में पैशन वो जो है बहुत ज़्यादा आपके लिए है। तो चलिए देख लेते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे love आया है, ये इंसान जो है बहुत ज़्यादा डीपली आपसे love करता है या करती है, जो भी उनका जेंडर हो। और नेक्स्ट आ रहा है पैरेट आया, कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, आपसे बातचीत करके बड़े खुश होते होंगे, तो उनके एक ब्लशिंग वाली एनर्जी भी या जो चीक्स होते हैं, जो गाल होते हैं, वो लाल हो जाते होंगे। तो चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ love सॉन्ग। तो पहला आ रहा है जीना जीना बदलापुर का। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए तेरे लिए प्रिंस मूवी का है। नेक्स्ट है आपके लिए पहली दफ़ा आतिफ असलम का। नेक्स्ट आ रहा है बेदर्दी साहब, बेदर्दी से प्यार का, देख लेना कौन सा गाना है, मुझे नहीं पता ये। और नेक्स्ट आ रहा है फिसल जातू, एक और देख लेते हैं बोलना कपूर एंड सन्स का। तो इस तरीके के गाने या feelings जो है वो आपके लिए फील करते हैं और इसी तरीके के इमोशंस भी फील करते हैं। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक।